झूठ के प्लेटफॉर्म पे खड़ा हुआ है आरएसएस और उसी से निकली हुई एक ब्रांच है बीजेपी, जिन्होंने झूठे मीम्स बनाकर Rahul Gandhi को बदनाम करने की कोशिश की। आरएसएस ने हमेशा देखिए इतिहास को तोड़ मरोड़ कर पेश किया है उन्होंने। एक हत्यारे को, नाथूराम गोडसे को आप जय गोडसे जय गोडसे करते हैं, विश्वगुरु विश्वगुरु करके आज जो प्रचार कर रहे हैं, वास्तव में विश्वगुरु के स्थान पर पहुंचाने का काम करें, ऐसे Rahul Gandhi जी को मौका ज़रूर मिलना चाहिए। मोदी जी का प्रचार, he is one of the most precious advertiser. मैं भी मिसगाइड हुआ था 2014 में मोदी जी के नाम से बात कर रहे हो यार।
आरएसएस के अगर बुनियाद पे सरकार चल रही होती ना तो अब तक पता नहीं क्या से क्या पलट चुका होता। मेरा एक सवाल है भाई से कि जो बेरोजगारी का जो डेटा है भारत को, वो कौन प्रोवाइड करता है? इस सवाल का जवाब दे दे, बस इतना। उसके बाद इनका क्वेश्चन
नहीं, एनएससी है पर हर साल दे रहा है आपको, और गवर्नमेंट की एजेंसी है।
कौन दे रहा है? इनका नेता रैलियों में जाके खड़े होकर कहता है कि हम विकास की बात नहीं करेंगे, हम चिड़िया और कौओं को नौकरी देंगे, हम आएंगे तो जाति जनगणना कराएंगे, हम आएंगे तो देश में दंगे कराएंगे। इसके अलावा इनका नेता अब भागेंगे और ये कह रहे गलती हो गई। गलती तो ये हो गई कि देश में सबसे बड़ी गलती हो गई कि तुम यहाँ पैदा हो गए।
काम कस दिया योगी जी ने उनके ऊपर।
हाँ, हाँ, हाँ। तो इसीलिए कोई तो न
Odisha में भी फेमस है क्या योगी बाबा?
हाँ, <laughs> ये है।
बीजेपी का और बीजेपी एक आरएसएस संघ का एक ब्रांच पॉलिटिकल विंग है। आरएसएस भारत की आज़ादी के पहले का इतिहास आप देख लो, आरएसएस ने जितने भी दिए झूठी गवाहियाँ दी है, झूठ के प्लेटफॉर्म पे खड़ा हुआ है आरएसएस और उसी से निकली हुई एक ब्रांच है बीजेपी, जिन्होंने झूठे मीम्स बनाकर Rahul Gandhi को बदनाम करने की कोशिश की। अदरवाइज Rahul Gandhi ने जो भी आरोप लगाए, एरोड्रम्स बिक रहे हैं, ये सबसे पहले किसने उठाया? Rahul Gandhi जी ने उठाया। एग्रीकल्चर लैंड पंजाब और हरियाणा की बिक्री और ये बड़े बड़े इंडस्ट्रीज खरीद रहे हैं, ये किसने उठाया मुद्दा? सबसे पहले अडानी और अंबानी के सामने Rahul Gandhi जी ने उठाया। आप इस बात को कमीशन खोरी की डिबेट्स हुई, ये किसने उठाया सबसे पहले? इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलपमेंट लेकर। और यह राजस्थान का ERCF eastern river canal जो कंसेप्ट था, इसको राष्ट्रीय स्तर पर किसने उठाया सबसे पहले? Rahul Gandhi जी ने उठाया। तो आप ऐसे नहीं कह सकते कि Rahul Gandhi जी ने मुद्दे ढंग से नहीं उठाए। ये है कि जवाब देने से बीजेपी वाले यानी कि मोदी जी और शाह, अमित जी शाह दोनों ही कतराएं, उनको कभी भी सीधे मुकाबले मुकाबला कर नहीं पाए lok sabha में, और ना ही उनके सवालों का प्रॉपर तरीके से उन्होंने जवाब दिया, बल्कि मजाक बनाकर उनके बहुमूल्य सवालों को इग्नोर किया गया।
अच्छा, आपने आरएसएस का जिक्र किया कि झूठ की बुनियाद पर खड़ा हुआ है, आरएसएस से आपको क्या तकलीफ?
नहीं, आरएसएस ने हमेशा देखिए इतिहास को तोड़ मरोड़ कर पेश किया है। उन्होंने वीर सावरकर जी को आज़ादी का हीरो बना रहे हैं और महात्मा गांधी जी को बदनाम कर रहे हैं। आ, आपके आ, एक हत्यारे को, नाथूराम गोडसे को आप जय गोडसे जय गोडसे करते हैं, और राष्ट्र को आज़ादी के लिए जिन्होंने अंग्रेज़ों की डंडे खाए हैं सरेआम, असहयोग आंदोलन किया है, नमक सत्याग्रह किया है, इन सबको आप डिनाई करके यूं कह रहे हो कि नहीं वीर सावरकर जी ने जो एक बार जेल ली और उस जेल से भी उन्होंने छूटने के लिए माफ़ीनामा लिख कर दे दिया, इसके बावजूद आप वीर सावरकर को और नाथूराम गोडसे की जय करते हो। ये कहाँ का डेमोक्रेटिक सिस्टम है? ये कहाँ की मानवतावादी है कि एक आदमी दूसरे की हत्या कर रहा है और हम हत्यारे की जय जयकार कर रहे हैं? क्या कानून व्यवस्था नहीं हो सकती क्या? क्या भारत आज़ाद नहीं हो गया था क्या? क्या भारत की कानून व्यवस्था और लोकतांत्रिक व्यवस्था पर आपको यकीन नहीं है? अगर यकीन नहीं है तो निश्चित रूप से आप एक लोकतांत्रिक देश में रहने के अधिकारी नहीं है।
तो आरएसएस आपके हिसाब से आरएसएस जो है वो देश की महात्मा गांधी की छवि खराब करती है, बदनामी का काम करती है, तो बीजेपी भी यही काम करती है, सिर्फ आरएसएस काम करता है ये?
नहीं, आरएसएस तो बीजेपी तो आरएसएस की लैंग्वेज बोल रहा है। RSS is the training centre of BJP. BJP is not other than RSS. RSS की एक बीजेपी विंग है जो कुछ इलाकों, और जबकि इनके प्रचार तंत्र क्या, प्रचार कौन करता है? आरएसएस के कार्यकर्ता भी। और उस समय कहते हैं कि हमें पॉलिटिक्स से कोई मतलब नहीं है। आप दो तरफा बात करते हैं। वो
हाँ, अच्छा, आपको आपकी बातों से लग रहा है कि आप Rahul Gandhi से काफी इंस्पायर हैं, तो आपको आप चाहते हैं कि वो प्रधानमंत्री बने देश के लिए?
मैं हर एक उस आदमी से इंस्पायर्ड हूँ, इस देश के लिए ईमानदारी से काम करे, इसके डेवलपमेंट के लिए अपनी शक्ति लगाने में कोई कोताही नहीं बरते। मैं हर उस आदमी का आ, उनसे इंस्पायर रहता हूँ। आपने देखा होगा इंदिरा जी को, आपने देखा होगा राजीव जी को, आपने अब देखा है राहुल जी को। मैं समझता हूँ भारत की जनता को उनको एक बार मौका देना चाहिए, जिससे कि वो जिस आत्मविश्वास के साथ में इंदिरा जी ने और राजीव जी ने काम करके दिखाया, उसी आत्मविश्वास के साथ में राहुल जी आज की परिस्थितियों को लीड करें, विश्व के सामने भारत को जो विश्व गुरु विश्व गुरु करके आज जो प्रचार करें, वास्तव में विश्व गुरु के स्थान पर पहुँचाने का काम करें, ऐसे Rahul Gandhi जी को मौका ज़रूर मिलना चाहिए।
मौका Rahul Gandhi को मिलेगा या गठबंधन में जो तमाम नेता हैं उनको मिलेगा?
नहीं, गठबंधन के सभी नेता चाहते हैं कि युवाओं को रिप्रेजेंट करने वाला नेता चाहिए भारत को, तो इसमें राहुल जी की कोई सारी खूबियां हैं उनमें। इंटरनेशनल लेवल के बहुत अच्छे रिलेशन है उनके, इंडिविजुअल रिलेशन।
लेकिन गठ, गठबंधन एक साथ नजर कहाँ आ रहा है सर? अभी बैठक हुई, इसमें भी नेताओं की जो नेता आने वाले थे वो नहीं आए हैं।
ये आप 2024 में देखिएगा, अभी तो हम काफ़ी पहले हैं। और वैसे भी इन गठबंधन के 18 लीडर्स का जो टाई अप हुआ है वो स्टेट पॉलिटिक्स विधानसभा के इलेक्शन के लिए नहीं है। विधानसभा में ये अपने अपने इंडिविजुअल इलेक्शन लड़ रहे हैं, लेकिन सेंटर में जब इलेक्शन होंगे 2024 में, आप देखिएगा सभी एक साथ कंधे से
ऐसा कहाँ रूल था? अखिलेश यादव को इसी बात से तो प्रॉब्लम थी, दिक्कत थी कि भाई विधानसभा चुनाव तो आप अलग अलग लड़ रहे हैं और लोकसभा में एक साथ लड़ रहे हैं, तो वो तो खुद आके कह रहे हैं कैमरा पे मीडिया में कि कांग्रेस को वोट मत दीजिएगा, तो वो एक साइन दे रहे हैं कि हम गठबंधन का पार्ट नहीं है, गठबंधन का हिस्सा नहीं।
स्टेट स्टेट लेवल की पॉलिटिक्स है, सेंट्रल लेवल की नहीं है। आप सेंट्रल में देखिएगा सभी एक साथ हाथ में हाथ मिलाकर आगे बढ़ेंगे और राहुल जी को अपने असल असल मकसद को पूरा करने में सहयोग करेंगे। धन्यवाद।
एक सेकेंड इधर है, जिस तरीके से चार राज्यों में कांग्रेस की हार हुई है, गठबंधन मजबूत लग रहा है?
नहीं, कांग्रेस की हार हुई है, ये मैंने वापस कहा है कि मोदी जी का प्रचार, he is one of the most precious advertiser. Modi ji का प्रचार की तुलना आप किसी वर्ल्ड लीडर से नहीं कर सकते, इस वर्ल्ड में किसी लीडर से। और कांग्रेस का प्रचार तंत्र कमजोर है, इस बात में ज़रूर कार्यकर्ताओं वोटर्स तक प्रॉपर नहीं पहुंच पाए, ये कमी ज़रूर रही है।
प्रचार नहीं हुआ इसलिए हार गई चार राज्यों में,
बाकी हाँ बिल्कुल यकीनन। बाकी आपने देखा होगा कि मोदी जी
तो प्रचार ना होने की वजह से लोकसभा में ना हार जाए फिर।
प्रचार नहीं, कोई ना कोई हार का गठबंधन, हार का कोई कारण हमारे हमेशा हमारे सामने आता है, उसको हम दूर करते हैं। लेकिन योजनाएं कल्याणकारी होगी, योजनाएं जनता के विकास के लिए होगी। कांग्रेस की हर योजना गरीब और आम आदमी के लिए होगी, महिलाओं की सुरक्षा के लिए होगी। निश्चित रूप से आ, हम सेंट्रल इलेक्शन में बहुत आगे बढ़ाएंगे। धन्यवाद।
अच्छा आ, अच्छा एक, एक आखिरी सवाल है मेरा, आप राजस्थान राजस्थान से हैं, आपने आपने कांग्रेस को चुना था,
मैं नहीं यूं नहीं कह सकते कि हमने अच्छी योजनाओं को जनता के बीच में लाने वाले लोगों को चुना है और कोशिश करेंगे कि उन्हीं की आगे सरकार बने।
तो अभी भाजपा की जो सरकार है आप उससे संतुष्ट नहीं है, खुश नहीं है?
अभी तो बनी दो चार दिन हुए, देखते हैं भजन लाल जी नए सीएम डिक्लेयर हुए हैं, आगे क्या होता है। पुरानी योजनाओं को जो कल्याणकारी योजना है पक्षपात देकर बाइफरकेट होकर अगर बंद करते हैं या उन्हीं को आगे लाते हैं, और उन्हीं को आगे लाएंगे तो आप सोच लीजिएगा, मैं मीडिया के सामने पहले ही कह रहा हूँ, इन सब के योजनाएं यही रहेंगी, इनके नाम चेंज हो जाएंगे। सरदार वल्लभ भाई पटेल हो जाएगा, वीर दामोदर सावरकर हो जाएगा, क्योंकि इनके पास नई योजना है ही नहीं, इन्हीं के नाम चेंज होगा।
अच्छा आप आप भाग कहाँ रहे हैं?
बड़े भाई गहलोत सरकार अच्छे थे तो हार क्यों गए?
दो मिनट तो रुक जाइए, इतनी जल्दी मत कीजिए।
देखिए, मिसगाइड करने के लिए एक हल्का सा बहाना काफ़ी होता है भाई साहब।
नहीं भाई साहब, तीन
मिसगाइड किया गया, मैं भी मिसगाइड हुआ था 2014 में मोदी जी के नाम से बात कर रहे हो यार, जबकि मैं तो मैं तो मैं तो पॉलिटिकल साइंस का, हिस्ट्री
कांग्रेस की चर्चा कर रहे हैं।
आप कैसे मिसगाइड हो गए सर?
का, मैं पॉलिटिकल साइंस का और हिस्ट्री का विद्यार्थी रहा हूँ, लेकिन मोदी जी के जो डेवलपमेंट के जो भाषण हुए थे उनसे मेरे जैसा आदमी भी मिसगाइड हुआ है। मैं छात्र राजनीति से भी निकला हुआ व्यक्ति हूँ, लेकिन हमारे जैसे हुए हैं तो निश्चित रूप से अभी हुए हैं, लेकिन या कम से
आपके कहने के हिसाब से कांग्रेस आनी चाहिए।
अच्छा आपने जो बोला था, मैं इन भैया से जवाब लूंगा, ये कह रहे थे कि आरएसएस पर टिकी हुई पार्टी है और आरएसएस झूठ की बुनियाद पर टिकी हुई है।
कम अभी
नहीं, आरएसएस के अगर बुनियाद पे सरकार चल रही होती ना तो अब तक पता नहीं क्या से क्या पलट चुका होता। और आरएसएस झूठ पे नहीं चलती, आरएसएस संकल्प पे चलती है। आरएसएस को अगर एक दिन जाके वहां शाखा में चले जाएंगे ना तो इनका जो ये बॉडी है ना वो अपने आप ही चेंज हो जाएगा।
सर मैंने सर मैंने प्रथम वर्ष कर, कर रखा है।
सुनिए, मैं बता रहा हूँ, मैं बता रहा हूँ, जिस तरीके से ये बता रहे हैं ना कि क्या नाम है, देश में बेरोजगारी है, महंगाई, ये सारे चर्चे चल रहे होंगे। मेरा एक सवाल है भाई से कि जो बेरोजगारी का जो डेटा है भारत को, वो कौन प्रोवाइड करता है? इस सवाल का जवाब दे दे, बस इतना। उसके बाद इनका क्वेश्चन।
नहीं, एनएससी है, पर हर साल दे रहा है आपको, और गवर्नमेंट की एजेंसी है, नेशनल नेशनल स्टेटिस्टिक्स एजेंसी, जो गवर्नमेंट के अधीन है।
कौन दे रहा है? कौन? पूरा पूरा
नेशनल स्टैटिस्टिक्स एजेंसी।
पूरा पता नहीं है। और अभी क्या 2023 में क्या दर चल रहा है बेरोजगारी दर का, ये भी पूछ लूंगा तो ये पूरा नहीं बता पाएंगे। हल्ला किस लिए मचा रहे हैं? टूल किट कि इनका नेता रैलियों में जाके खड़े होकर कहता है कि हम विकास की बात नहीं करेंगे, हम चिड़िया और कौओं को नौकरी देंगे, हम आएंगे तो जाति जनगणना कराएंगे, हम आएंगे तो देश में दंगे कराएंगे। इसके अलावा इनका नेता अब भागेंगे, इनका नेता कभी भी किसी भी तरीके से विकास की बात नहीं करता। ये संसद में खड़े होकर कभी भारत की बात करते हैं? क्या बात करते हैं कि भैया ये करा देंगे वो करा देंगे, चुनाव में देश का माहौल बदलना, टूल किट सेट करना। इसके अलावा कांग्रेस और 26 चिरकुट का कोई वो नहीं है। अगर नरेंद्र मोदी जी कहते हैं कि हमारी अर्थव्यवस्था 2024 की सरकार आने के बाद हम तीसरे न, पहले तीन में होंगे, हो सकता है दूसरे पे भी हो, तीसरे पे भी हो सकता है, पहले पे भी हो, पर ये क्या कह रहे हैं कि हम आएंगे तो धीरज साहू जैसे सौ और पैदा करेंगे। इसके अलावा इनका कोई मोनोप्लेन नहीं है। और इनके जो आते हैं ना चमचे, जो सत्तर साल से देश को खाली करे जा रहे करे जा रहे, अभी मन नहीं भरा है और ये कह रहे गलती हो गई। गलती तो ये हो गई कि देश में सबसे बड़ी गलती हो गई कि तुम यहाँ पैदा हो गए।
क्या नाम आंटी जी आपका?
लक्ष्मी प्रिया।
ଲକ୍ଷ୍ମୀପ୍ରିୟା।
आप कहाँ से हैं?
Odisha, Odisha.
हिंदी अच्छे से आती है आपको? समझ में तो आती होगी, हैं?
वो ओडिया समाज
उड़िया बोलते हैं। अच्छा, मोदी जी बढ़िया काम कर रहे हैं,
ଭଲ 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 କାମ କରେ।
तो नेक्स्ट पीएम आप बनाएंगे नहीं बनाएंगी?
ହଁ, जी जी जी।
योगी की योगी जी के बा, बारे में अगर बोले ना तो उनके शासनकाल में अभी वो क्या है ना, थोड़े जो माफिया होता है उन लोगों का थोड़ा कम हुआ है शायद, ऐसा और भी हो सकता है, वो ज़्यादा लोकल लोग ज़्यादा हाँ हाँ हाँ, तो इसीलिए कोई तो
लगाम कस दिया योगी जी ने उनके ऊपर। उड़ीसा में भी फेमस है क्या योगी बाबा?
हाँ <laughs> ये है वो
वहाँ के लोग भी चाहते हैं कि ऐसे ही शासन चले जैसे यूपी में चल रहा है।
ऐसे हम तो चाह रहे हैं, लेकिन वो हमारा क्या है ना, वो थोड़ा मतलब हमारी जो सरकार है वो थोड़ी ग्राउंड रूट पे बड़ा काम करे, बढ़िया काम करे। अभी थोड़ा उड़ीसा की भी जीडीपी हाई होता जा रहा है धीरे धीरे, ठीक है। तो किसी का स्टेबल गवर्नमेंट अगर होगी ना तो इकोनॉमिक थोड़ा बूस्ट करने का चांस रहता है, लेकिन उनका क्या ना एक विजनरी होना चाहिए।